Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, ये volleyball के रूल्स मेजरमेंट्स से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। पार्ट टू है volleyball का। एंड दोस्तों, सभी क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। एंड दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है एंड हंड्रेड से ज़्यादा वीडियो प्रीवियस ईयर MCQ क्वेश्चन के बताए गए हैं एंड चैप्टर वाइज MCQ का प्रैक्टिस भी कराया गया है एंड डेली बेसिस पे आपको प्रैक्टिस कराया जा रहा है MCQs क्वेश्चन का। तो चलिए चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों, volleyball खेल में नेट की लंबाई और चौड़ाई क्या होती है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, 9.5 मीटर गुणे 1.0 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, volleyball खेल में बॉल का भार क्या होता है? तो volleyball खेल में बॉल का जो भार होता है 260 से 280 ग्राम होता है। नेक्स्ट है, volleyball खेल में बॉल की परिधि कितनी होती है? तो बॉल की परिधि पैंसठ से अड़सठ सेंटीमीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, volleyball खेल में बॉल के अंदर हवा का दबाव कितना होता है? तो इसमें होता है 0.40 से 0.45
किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर।
नेक्स्ट है, volleyball खेल में एंटीना की कुल लंबाई क्या होती है? तो दोस्तों, इसमें एंटीना की कुल लंबाई लंबाई 1.80 मीटर होता है, जिसमें से दोस्तों वन मीटर ए वन मीटर आपका नेट में रहता है और 80 सेंटीमीटर ऊपर की ओर निकला रहता है। एंटीना लाल और सफेद दो रंगों का होता है, जिसमें से 10 सेंटीमीटर लाल व 10 सेंटीमीटर सफेद होता है, यानी टोटल 1.80 मीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि volleyball में एंटीना नेट से कितने ऊपर निकला हुआ होता है? तो मैंने अभी तुरंत बताया कि 1 मीटर नेट में होता है, नेट से ऊपर 80 सेंटीमीटर हुआ निकला होता है।
नेक्स्ट है, volleyball खेल में एंटीना का रंग कैसा होता है? तो सफेद व लाल होता है। कैसा होता है? सफेद व लाल होता है, जिसमें से यह आपका होता है दस सेंटीमीटर सफेद और दस सेंटीमीटर लाल, ऐसा करके वो अस्सी सेंटीमीटर तक होता है। नेक्स्ट है दोस्तों, volleyball खेल में नेट के एक खाने की लंबाई चौड़ाई कितनी होती है? तो जो volleyball में जाल लगा होता है, नेट लगा होता है, उसमें जो खाना होता है उसकी लंबाई चौड़ाई कितनी होती है? दस गुणे दस सेंटीमीटर का, यानी दस बाई दस सेंटीमीटर का वर्गाकार होता है। नेक्स्ट है, volleyball खेल में कितने कार्ड प्रयोग किए जाते हैं? तो volleyball खेल में तीन कार्ड प्रयोग किए जाते हैं। नेक्स्ट है, volleyball खेल में सेंट्रल लाइन से अटैक लाइन की दूरी क्या होती है? तो सेंट्रल लाइन से अटैक लाइन की दूरी तीन मीटर होती है। एंड दोस्तों उसके बाद होता है आपका बैक जोन। तो बैक जोन जो होता है, जो अटैक लाइन यानी फ्रंट जोन से छह मीटर होता है। छह मीटर का बैक जोन होता है, तीन मीटर का फ्रंट जोन यानी अटैक जोन, जो कुल नौ मीटर होता है। यानी कि आपका जो volleyball का ग्राउंड होता है अठारह गुणे नौ मीटर का होता है, यानी अठारह मीटर लंबा और नौ मीटर चौड़ा, जिसमें से फ्रंट जोन यानी अटैक लाइन सेंट्रल लाइन से तीन मीटर एंड बैक जोन जो होता है वो छह मीटर का होता है। नेक्स्ट है, volleyball खेल में पोस्ट की ऊंचाई कितनी होती है? जो उसमें पोल लगा होता है उसकी ऊंचाई कितनी होती है दोस्तों? दो पचपन मीटर, यानी कि दो दशमलव पाँच पाँच मीटर इसकी ऊंचाई होती है। नेक्स्ट है, volleyball कोर्ट की कुल लंबाई और चौड़ाई बताइए फ्री जोन सहित। तो इसको फ्री जोन सहित कुल लंबाई चौड़ाई होता है बत्तीस गुणे उन्नीस मीटर। नेक्स्ट है, volleyball खेल में बॉल पिकर्स कितने होते हैं? तो इसमें बॉल पिकर्स छह होते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, लिब्रो अटैक लाइन से आगे खेल सकता है। ऑप्शन है हाँ, नहीं, हाँ व नहीं, कोई नहीं। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी है कि नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक टीम में लिब्रो की संख्या कितनी होती है? जैसा कि दोस्तों इसका सही जवाब होगा दो।
एक टीम में लिबरो की संख्या कितनी होती है? दो। लेकिन दोस्तों खेलता एक है, यानी कि स्कोर शीट पर नाम होना चाहिए दो लिबरो खिलाड़ी का, बट वो खेलते समय बस ओनली एक खिलाड़ी खेलता है लिबरो के रूप में। नेक्स्ट है volleyball शब्द में बॉली का क्या अर्थ होता है? इसका अर्थ होता है लगातार हवा में उछालना। नेक्स्ट है volleyball खेल में अधिकारियों की संख्या कितनी होती है? तो सात अधिकारी होते हैं, इसमें से दो रेफरी होता है, प्रथम और द्वितीय, एंड चार रेखा निरीक्षक और एक स्कोरर। नेक्स्ट है एफ आई वी बी के प्रथम अध्यक्ष का नाम बताइए। एफ आई वी बी इसका फुल फॉर्म होता है एफ आई वी बी का फेडरेशन इंटरनेशनल डी volleyball, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था। हेडक्वार्टर लोसाने स्विट्जरलैंड में है और इसके प्रथम अध्यक्ष एफ आई वी बी के हैं एच रुबेन एकेस्टा। एंड दोस्तों वर्तमान अध्यक्ष हैं एरी ग्रेस फिल्हो। नेक्स्ट है volleyball को एशियाई खेलों में कब शामिल किया गया था? तो एशियाई खेलों में volleyball को उन्नीस सौ अंठावन टोक्यो जापान में शामिल किया गया था। एंड दोस्तों वहीं पे पूछा पूछेगा कि volleyball को ओलंपिक खेलों में कब शामिल किया गया? तो उन्नीस सौ चौसठ टोक्यो जापान में। नेक्स्ट है प्रथम विश्व कप प्रतियोगिता महिला का कब हुआ? तो प्रथम विश्व कप प्रतियोगिता महिलाओं का उन्नीस सौ बावन मास्को रसिया में हुआ था। एंड पुरुषों का पूछेगा दोस्तों तो उन्नीस सौ उनचास में। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रथम विश्व कप प्रतियोगिता पुरुष कब हुई थी? तो उन्नीस सौ उनचास पैराग्वे चेकोस्लोवाकिया में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है सन 1917 में volleyball खेल में नेट की ऊंचाई कितनी बताई गई थी? तो इसमें 2.44 मीटर। जैसा कि दोस्तों जो नेट की ऊंचाई होती है वह पुरुषों के लिए 2.43 मीटर एंड महिलाओं के लिए 2.24 मीटर होता है। नेक्स्ट है सन 1918 में volleyball खेल में पॉइंट की संख्या कितनी होती थी? तो 15 पॉइंट होता था। जैसा कि दोस्तों volleyball जो होता है वह पांच सेट में खेला जाता है, जिसमें से चार सेट 25 अंक का और पांचवा सेट 15 अंक का होता है, जिसमें से पहले तीन सेटों के मध्य दो मिनट का मध्यांतर यानी अवकाश होता है और चौथे और पांचवें के मध्य पांच मिनट का अवकाश दिया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ए टी हॉलस्टेड ने मिंटोनेंट को volleyball का नाम कब दिया? तो ए टी हॉलस्टेड ने मिंटोनेंट को volleyball नाम दिया और कब दिया इन्होंने? तो अठारह सौ छियानवे में। नेक्स्ट है, प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता है बैडमिंटन में, तो ए रमन्ना राव उन्नीस सौ छियानवे, ए रमन्ना राव। नेक्स्ट है, volleyball खेल में खिलाड़ी को जर्सी पर नंबर कितने तक होता है? तो जर्सी पर नंबर एक से अठारह तक होता है volleyball में। और यह दोस्तों जो जर्सी पर नंबर होता है, छाती और पीठ पर लगे नंबरों का जो आकार होता है वो छाती पर पंद्रह गुणे दस सेंटीमीटर एंड पीठ पर बीस गुणे दस सेंटीमीटर का होता है। नेक्स्ट है, volleyball की राष्ट्रीय पुरुष प्रतियोगिता का नाम बताइए। तो इसे राष्ट्रीय पुरुष प्रतियोगिता का नाम है मापा मापा कट्टू एम एस जोसेफ ट्रॉफी उन्नीस सौ बावन मद्रास। नेक्स्ट है, volleyball की राष्ट्रीय महिला प्रतियोगिताओं का नाम बताइए। तो राष्ट्रीय महिला प्रतियोगिता का नाम है पूर्णिमा ट्रॉफी। नेक्स्ट दोस्तों, हाफ सब्स्टिट्यूशन नामक शब्द किस खेल में प्रयोग किया जाता है? तो volleyball में, क्योंकि दोस्तों इसमें कुल एक टीम में बारह खिलाड़ी होते हैं, जिसमें छह खिलाड़ी मैदान में खेलते हैं और छह खिलाड़ी को स्थानापन्न यानी सब्स्टिट्यूट दिया जाता है, इसलिए इसको हाफ सब्स्टिट्यूशन भी बोला जाता है। नेक्स्ट है, इनमें से किसका volleyball से संबंध है? ऑप्शन है मार्शल कीवा, गी, गीबा ब्राजील से, ए एंड बी दोनों। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, ए एंड बी दोनों। ठीक है, तो दोस्तों ये था volleyball खेल से related most important question. I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। इसी तरह जितने भी गेम्स बचे हुए हैं उन सभी गेम्स को पूरा करने के बाद दोस्तों मैं फिर से आपको केवीएस के अकॉर्डिंग एंड यूपीटीजीटी के सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का एक बार फिर से रिवीजन कराऊंगी। तो डेली बेसिस से बने रहिए मेरे चैनल पे बेहतरीन तैयारी के लिए। तो फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो को अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।